सभी बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। तो वोकैब की क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहला वर्ड आपके सामने है कैलोस। कैलोस का मतलब होता है जो आदमी बहुत ही ज़्यादा निर्दयी होता है, क्रूअल होता है, जिसके मन में कोई दया भावना नहीं होती, उसी को आप कैलोस के नाम से जानते हैं। यहाँ पे एक वर्ड छुपा है कालू। कालू से आप याद रख सकते हैं कालो। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये C A double L O कालो। कालो मतलब बहुत ही निर्दयी है। कालो <laughs> मतलब आप समझ गए होंगे। तो कालो मतलब बहुत ही ज़्यादा निर्दयी है, क्रूअल है। इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा सेंसिटिव, जो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होता है छोटी छोटी चीज़ों को लेकर। सेंसिटिव तो आप जानते ही होंगे। तो कैलोस निर्दयी होता है, इसका उल्टा हो जाएगा सेंसिटिव। परसुएसिव क्या होता है? तो ये तो आप सभी को पता है, परसुएड का मीनिंग होता है खुशामद करना, किसी को मनाना, या कोएक्स भी इसका सिनोनिम होता है। तो परसुएसिव एक ऐसा आदमी होता है जो मनाने वाला होता है। तो परसुएड का मतलब मनाना या खुशामद करना, और परसुएसिव का मतलब होता है मनाने वाला। अगला शब्द आपके सामने केयरिंग, जो आदमी बहुत ज़्यादा केयर करता है उसको केयरिंग कहा जाता है। जेंटल का मतलब सभ्य होता है, और सेंसिटिव का मतलब जो कालोस यानी निर्दयी का उल्टा हो गया। अगला वर्ड आपके सामने सिसेशन है। सिसेशन का मतलब होता है बंद कर देना, रोक देना, समाप्त कर देना, ख़त्म कर देना। इसी का उल्टा होता है कमेंसमेंट। कमेंस का मतलब होता है किसी चीज़ की स्टार्टिंग करना, बिगिन करना किसी को। कमेंस का मतलब किसी चीज़ की शुरुआत करना, स्टार्ट करना, बिगिन करना, और सीज का मतलब रोक देना होता है। तो सीज से सिसेशन, सिसेशन का मतलब समाप्ति, और कमेंसमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को शुरू कर देना या शुरुआत कह सकते हैं। अगला वर्ड आपके सामने रिन्यूअल है। रिन्यूअल तो आप वैसे भी जानते होंगे, जैसे आपका कोई डॉक्यूमेंट की डेट जा चुकी है, आप उसको रिन्यू करवाते हैं। ऐसे नहीं बोलते इस कार्ड को रिन्यू कर दो, इसकी पैक ख़त्म हो गया है या इसकी डेट ख़त्म हो गई है। तो रिन्यूअल का मतलब होता है कोई भी चीज़ फिर से रीन्यू हो गई है, फिर से वो नई बना दी है। तो ये तो कॉमन सा वर्ड है। ऑन गोइंग, कोई भी काम जो जारी है, कंटिन्यूस है, लगातार हो रहा है, उसको हम बोलेंगे ऑन गोइंग है। ये वर्क कैसा है? ऑन गोइंग है। अगला वर्ड आपके सामने इंटर इंटरप्शन होता है। इंटरप्ट का मतलब क्या होता है? किसी को बीच में टोक देना। इंटरप्ट का मतलब होता है किसी को बीच में टोकाटानी कर देना। जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ, बीच में आके मुझे कोई टोक देगा तो उसने मुझे क्या कर दिया? इंटरप्ट कर दिया है। तो वहीं से एक शब्द बना इंटरप्शन। इंटरप्शन का मतलब होता है बीच में टोका, मतलब टोकाटानी आप इसे कह सकते हैं। अगला वर्ड आपके सामने प्रोक्रेस्टिनेट है। प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है पोस्टपोन कर देना। जैसे अभी कोरोना की वजह से बहुत सारे एग्जाम जो है पोस्टपोन हो गए हैं, यानी वो जो एग्जाम है वो प्रोक्रेस्टिनेट हो गए हैं, डिले हो गए हैं।
इसी का जस्ट अपोजिट हो जाएगा एक्सपेडाइट। एक्सपेडाइट का मतलब होता है शीघ्रता से कोई काम करना। जैसे आप एसएससी देखते हैं या कोई भी संस्था देखते हैं जो एग्ज़ाम लेती है, कंडक्ट करवाती है, बहुत ही ज़्यादा लेट प्रोसीजर करती है, यानी हर एग्ज़ाम को वो प्रोक्रेस्टिनेट करती रहती है। यानी हमारी जो सरकार है उसको कहना चाहिए कि इसमें ना एक्सपेडाइट होना चाहिए। एक्सपेडाइट का मतलब शीघ्रता से काम होना चाहिए, लेकिन एक भी एग्ज़ाम में कोई भी काम शीघ्रता से नहीं होता है, कोई भी एग्ज़ाम टाइम पे कंडक्ट नहीं करवाया जाता है और टाइम पे कंडक्ट होने के बावजूद भी उसका रिजल्ट टाइम पे नहीं आता है। तो आप समझ गए सभी चीज़ों में प्रोक्रेस्टिनेट है और इसका उल्टा है एक्सपेडाइट। तो एक्सपेडाइट होना चाहिए, यानी कोई काम जल्दी जल्दी हो जाना चाहिए, अपना ठीक टाइम पे हो जाना चाहिए। एक्सपेरिमेंट तो सबको पता है। एक्सक्लूड का मतलब इंक्लूड होता है, शामिल करना, इसका उल्टा हो जाएगा एक्सक्लूड मतलब बाहर कर देना। अगला वर्ड है प्रोपेगेट। प्रोपेगेट का मतलब होता है फैल जाना, प्रोपेगेट मतलब फैल गया। तो प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब क्या होगा, डिले हो जाना, पोस्टपोन हो जाना, इसका उल्टा एक्सपेडाइट हो गया। अगला वर्ड आपके सामने पोटेंट है। पोटेंट होता है शक्तिशाली, पावरफुल आप इसे कह सकते हैं। ये तो आपने पढ़ा पढ़ा ही होगा, पोटेंशियल डिफरेंस आपने देखे होंगे फिजिक्स के अंदर वोल्ट में मापा जाता है, ठीक है। तो वोल्टेज भी इसका कह सकते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंट मतलब शक्तिशाली होता है, इसका उल्टा हो जाएगा वीक यानी कमज़ोर। इनएफिशिएंट, जो आदमी एफिशिएंट नहीं है, कुशल नहीं है, उसको इनएफिशिएंट कहा जाता है, जो कुशल कुशल नहीं है। सॉफ्ट का मतलब तो सॉफ्ट होता है, फ्रेजाइल मतलब जो आसानी से टूट जाए, फ्रेजाइल है, वीक है, कमज़ोर है। अगला वर्ड आपके सामने प्रोबिटी। प्रोबिटी का मतलब होता है अनिस्टी यानी ईमानदारी। प्रोबिटी मतलब ईमानदारी, इसका जस्ट उल्टा हो जाएगा डिसऑनेस्टी। डिसऑनेस्टी मतलब जहाँ पे ईमानदारी नहीं होती है। अगला वर्ड है टिमिडिटी। टिमिड का मतलब कायर, टिमिडिटी हो जाएगा नाउन, जिसका मतलब हो जाएगा कायरता। अगला वर्ड है ट्रैकरी या ट्रेचरी कह सकते हैं, इसका मतलब होता है विश्वासघात या फिर धोखा। इनसिंसियरिटी, देखो सिंसियर आदमी तो जानते होंगे, सिंसियर से शब्द बना सिंसियरिटी, इसका उल्टा हो जाएगा इनसिंसियरिटी। जो आदमी सिंसियर नहीं होता है, सिंसियरिटी नहीं दिखाता है, उसको इनसिंसियरिटी कहा जाता है। ये एक नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन आप इसे कह सकते हैं। अगला वर्ड आपके सामने ग्रीगेरस। ग्रीगेरियस, इसका मतलब वो समूह या वो लोग या वो इंसान या वो पशु जो समूह में रहना पसंद करते हैं, उसी को आप ग्रीगेरियस कहते हैं। तो ग्रीगेरियस मतलब जो समूह में रहना पसंद करते हैं, इसका जो उल्टा हो जाएगा वो हो जाएगा रेक्ल्यूज। रेक्ल्यूज का मतलब वो होता है जो एकांतवासी होता है, एकांत में रहना पसंद करता है, एकांतवासी या सन्यासी भी कह सकते हैं। सोशल जो समाज में रहना पसंद करता है, इसका सिनोनिम हो जाएगा ये सोशल ग्रीगेरियस का। लोडेटरी, तो एक लोड शब्द होता है, लोड का मतलब होता है प्रशंसा करना, लोडेबल का मतलब हो जाएगा जिसकी प्रशंसा की जा सके, और लोडेटरी का मतलब होता है प्रशंसा। रस्टिक होता है, रस्टिक होता है गवार, इसका सिनोनिम क्या हो सकते हैं, बकलिक है, रस्टिक है, सेवेज है, अनसिविलाइज्ड है, अनकल्चर्ड है। तो ये सारे रस्टिक होते हैं जो गवार होते हैं। बुरिस भी आप इसका सिनोनिम कह सकते हैं।
अगला वर्ड आपके सामने स्पोराडिक है। स्पोराडिक मतलब जो इरेगुलर होता है, रेगुलर टाइम पे नहीं होता, उसको आप स्पोराडिक कहते हैं। इसका उल्टा हो जाएगा कंटिन्यूअल। स्पोराडिक हो जाएगा जो रेगुलरिटी के साथ नहीं होता, बीच बीच में रुक रुक के साथ होता है या उसमें कोई कंटिन्यूटी नहीं दिखती। स्पोराडिक का जस्ट उल्टा हो जाएगा या कंटिन्यूअल, कंटिन्यूअल जो लगातार होता है। सर्वाइव से शब्द बना सर्वाइविंग। सर्वाइव का मतलब होता है जीवित रहना या जीवित होना। स्वीप का मतलब सोना, वहीं से बन गया स्वीपिंग। रिस्ट्रेंट क्या होता है? रिस्ट्रेंट होता है जो आदमी शांत रहता है, चुप रहता है, ज़्यादा मतलब सीरियस टाइप का रहता है, उसको रिस्ट्रेंट कहते हैं, शांत चुप। अगला शब्द ये मैंने आपको करा रखा, वहाँ पे दिखा था, पिछली क्लासेस में मिल जाएगा, इम्प्लीकेट करना। इम्प्लीकेट का मतलब होता है दोषी ठहरा देना, और इम्प्लीकेशन मतलब दोष। तो इम्प्लीकेशन का जस्ट उल्टा हो जाएगा एक्जोनरेशन। वहीं पे इम्प्लीकेट और एक्जोनरेट था, यहाँ पे नाउन फॉर्म दे दी है इम्प्लीकेशन और इम्प्लीकेशन और एक्जोनरेशन। तो इम्प्लीकेट का मतलब दोषी ठहराना, एक्जोनरेट का मतलब होता है दोष मुक्त कर देना। कंसीडरेशन तो कंसीडर से ही बना, ये तो आपको पता ही होगा। कंक्लूजन क्या होता है, तो कंक्लूजन भी ये भी आपको पता होगा, कंक्लूड करना मतलब नतीजा निकालना, निष्कर्ष निकालना। इंटरप्रेटेशन क्या होता है तो समझिए, इंटरप्रेट का मतलब व्याख्या करना होता है, एक्सप्लेन करना होता है, तो इंटरप्रेटेशन होगी व्याख्या, कि भाई इसकी व्याख्या क्या है, इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है। तो इंटरप्रेटेशन का मतलब एक्सप्लेशन, एक्सप्लेनेशन होता है। अगला वर्ड आपके सामने अपोजिट। अपोजिट ये भी आपका करा रखा है। अपोजिट होता कोई चीज़ जो उपयुक्त होती है, उचित होती है, अप्रोप्रिएट होती है। इसका जस्ट एंटोनिम हो जाएगा इन अप्रोप्रिएट। इन टेम्परेट क्या होता है, तो टेम्परेट होता है जो, देखो टेम्परेचर जो शब्द है ना वो टेम्परेट से बना है, मतलब जिसका टेम्परेचर ठीक है उसको टेम्परेट कहा जाता है कि ये टेम्परेट जोन है, मतलब ठीक ठाक है, कोई ज़्यादा इसमें कमी की बात नहीं है या ज़्यादा कोई चीज़ नहीं है। इनटेम्परेट हो जाएगा जो एक्सट्रीम है। टेम्परेट जो ठीक है, माइल्ड है, शांत है, चुप है, ठीक ठाक है, और इनटेम्परेट हो जाएगा जो एक्सट्रीम लेवल पे पहुंच जाएगी। इसके लिए मैंने आपको सिनोनिम बताया था सीवर। अगर आप पिछली क्लासेस लगातार देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, साथ के साथ याद कर रहे हैं तो आगे बढ़ने का फ़ायदा है, नहीं तो आप देखते जाएंगे और वीडियो इकट्ठी होती जाएंगी, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इनटेम्परेट जो चीज़ एक्सट्रीम है या सीवर है। इंडिसेंट क्या होता है? इंडिसेंट होता है वो आदमी जो अश्लील है। अश्लील तो आप जानते होंगे, जो आदमी अश्लील है, जो वैसी बातें ज़्यादा करता है, वो इंडिसेंट कहलाता है। इन, अगला शब्द आपके सामने नज़र आया है इन क्रीमेटरी। तो इनक्रीमेटरी क्या होता है? देखो क्रिमिनल आपने सुना, क्रिमिनल, तो क्रिमिनल से ही क्रिमिनेटरी बनता है और इनक्रिमिने इनक्रिमिनेटरी क्रिमिनेटरी से बनता है। तो इनक्रिमिनेटरी का मतलब होता है क्रिमिनल, क्रिमिनल करार दे देना या दोषी करार दे देना या दोषी ठहरा देना, आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। यानी उसको क्रिमिनल मान लेना, जान लेना या करार दे देना, ठीक है, इनक्रिमेटरी कहलाता है।
अगला वर्ड है ग्रीगेरियस, ये फिर से आ गया, ऊपर भी आपने देखा होगा ग्रीगेरियस, जो समूह में रहना पसंद करते हैं, वो जानवर जो समूह में रहना पसंद करते हैं उसी को ग्रीगेरियस कहा जाता है, जो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं। इसका उल्टा हो जाएगा अनसोशिएबल। सोशल वो आदमी होता है जो समाज में रहना पसंद करता है, समाज समूह से बनता है। और अनसोशिएबल जो सोशिएबल नहीं है, सामाजिक नहीं है, असामाजिक है, अलग रहना पसंद करता है, रेक्ल्यूज भी आप इसे कह सकते हैं। इंडिसेंट फिर से आ गया, इंडिसेंट अश्लील आदमी होता है। अबो रिप्रोच तो अबो ऊपर, रिप्रोच तो पहुंचना, ये तो आपको पता ही होगा। अनलवेबल, जो लव के एबल नहीं है वो अनलवेबल कहलाता है। तो एक सेकंड के लिए फिर से रिवीजन ले लेते हैं। कैलोस, कालो से याद रखें, कालो बहुत ही निर्दयी है, बहुत ही क्रूअल है, तो कालो से कालो निर्दयी होगा। इसका उल्टा है सेंसिटिव। परसुएसिव, परसुएड का मतलब मनाना, खुशामद करना, इसका सिनोनिम होता है कोएक्स। केयरिंग होता है जो बहुत ज़्यादा केयर करता है। जेंटल का मतलब सभ्य होता है। सीसेशन का मतलब समाप्ति, बंद कर देना, किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, रूल से हटा देना। कमेंस करना मतलब शुरू कर देना, स्टार्ट कर देना। कमेंसमेंट होती है शुरुआत, स्टार्टिंग। रिन्यूअल होता है रीन्यू कर देना, फिर से किसी चीज़ को नया कर देना, ये तो आप कॉमन वर्ड है। ऑनगोइंग होता है कोई चीज़ जो जारी है, कंटिन्यूस है। इंटरप्शन होता है टोका टाकी, इंटरप्ट कर देना, यानी बीच में टोक देना। जैसे आप पढ़ रहे हैं और आपसे बीच में आके कोई आपसे टोकने लगता है तो आप बीच से बातें करने लगता है तो इंटरप्शन कहलाता है। अगला वर्ड है प्रोक्रेस्टिनेट। प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब होता है पोस्टपोन कर देना, डिले कर देना। तो इसका जो उल्टा हो जाएगा वो एक्सपेडाइट हो जाएगा। एक्सपेडाइट का मतलब शीघ्रता से कोई काम करना। एक्सपेरिमेंट सबको पता है। एक्सक्लूड इंक्लूड का उल्टा होता है। इंक्लूड मतलब शामिल करना, एक्सक्लूड मतलब बाहर निकालना। एक्स का मतलब ऐसे बाहर ही होता है, एग्जिट सब सुना होगा। प्रोपेगेट का मतलब फैल जाना। अगला वर्ड है पोटेंट मतलब शक्तिशाली, इसका उल्टा हो जाएगा वीक यानी कमजोर। इनएफिशिएंट जो एफिशिएंट नहीं है, कुशल नहीं है। सॉफ्ट सॉफ्ट बताइए, फ्रेजाइल होता है, कमजोर जो आसानी से टूट जाता है। प्रोबेटी का मतलब एनेस्टी होता है, ईमानदारी, इसका उल्टा जाए उल्टा होगा डिसऑनेस्टी। टिमिडिटी कायरता होती है। ट्रेचरी विश्वासघात या धोखा होता है। इनसिंसियरिटी जो सिंसियरिटी नहीं दिखाते, इनसिंसियर कहलाते हैं। इनसिंसियरिटीज में सिंसियरिटी नहीं होती। ग्रीगेरियस, ग्रीगेरियस जो आदमी समूह में रहना पसंद करते हैं, ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, ग्रीगेरियस कहलाते हैं। इसका उल्टा हो जाएगा रेक्ल्यूज, सिनोनिम हो जाएगा सोशल, लोडेटरी प्रशंसा, रस्टिक गवार, बकलिक, रस्टिक, अनसिविलाइज्ड, अनकल्चर्ड, बुरिस भी कह सकते हैं। स्पोराडिक क्या होता है तो इरेगुलर, इसका उल्टा हो जाएगा कंटिन्यूअल। सर्वाइविंग जो सर्वाइव करते हैं, स्वीपिंग सो रहा वगैरह ये तो पता ही होगा। रिस्ट्रेंड होता है जो आदमी इतना ज़्यादा सीरियस नहीं रहता है, और सीरियस रहता है मतलब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग में नहीं रहता है, ठीक है ना, वो रिस्ट्रेंड कहलाता है।
अगला वर्ड आपके सामने इम्प्लीकेशन। इम्प्लीकेशन का मतलब होता है दोषी करार देना, एक्जोनरेशन होता है दोष मुक्त कर देना, कंसीडरेशन कंसीडर से ही बना है, कंक्लूजन का मतलब निष्कर्ष होता है, इंटरप्रिटेशन का मतलब व्याख्या करना होता है या व्याख्या एक्सप्लेनेशन। अपोजिट का मतलब उपयुक्त है, अप्रोप्रिएट है, उचित है, इसका उल्टा हो जाएगा इन अप्रोप्रिएट, जो अप्रोप्रिएट नहीं है। इन टेम्परेट, टेम्परेट होता है टेम्परेचर से बना है, टेम्परेट होता है संयम में, यानी अपने टेम्परेट में रहो, संयम में रहो। इन टेम्परेट मतलब संयम से बाहर हो जाना, बेकाबू हो जाना, एक्सट्रीम हो जाना, सीवर हो जाना। इंडिसेंट अश्लील आदमी होता है। इनक्रीमेट इनक्रिमिनेटरी का मतलब क्रिमिनल कर देना, क्रिमिनल करार कर देना, दोष दोषी ठहरा देना। ग्रीगेरियस वही समूह में रहने वाले, ग्रीगेरियस समूह में रहने वाले, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड काफ़ी बार पेपर में पूछा जा चुका है। इसका उल्टा हो जाएगा अनसोशिएबल, इंडिसेंट फिर से अश्लील हो जाएगा, बेशरम आदमी। अबो रिप्रोच तो सबको पता है, अनलवेबल जो ये भी सबको ही पता है। तो आज की क्लास इतना है। Thank you for today enjoying the class.